नमस्कार दोस्तों, IPL ने बहुत सारे खिलाडियों का किस्मत बदला है, उसमें से एक है हर्शल पटेल, जो अपने बॉलिंग के लिए जाने जाते हैं। जब 2005 में उनका पूरा परिवार USA में शिफ्ट हो गया था, तब वे उनके साथ नहीं गए, क्योंकि उन्हें एक भारितिय क्रिकेटर बनना था, और आज वो बन गए हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर वेजन की बात करें, तो हर्शल पतेल की वेट है 65 kg। बॉडी मेजरमेंट चेस्ट 38 इंच, वेस्ट 30 इंचेस, बाइसेपस 12 इंचेस, आई कलर ब्लाक और हैर कलर ब्लाक। आईए, अब देखते हैं एडुकेशन लाइफ कैसा है। कॉलेज हर्शल पतेल ने HA College of Commerce, अमिदाबाद, गुजराथ से परहाई कम्प्लिट किया है। और अगर एडुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें, तो हर्शल पतेल एक ग्राजवेट है। बैटिंग स्टाइल हर्शल पतेल डाय हांट से बल्लेवाजी करते हैं। बॉलिंग स्टाइल आप सभी जानते हैं कि हर्शल पतेल राइटर मीडियम फास्ट बोलर है। इंटरनाशनल डेबिव दोस्तो हर्शल पतेल ने T20 में 19 नभिंबर 2021 को निवजिलन के खिलाफ अपना पहला डेबिव मैच खेला। जर्से नंबर हर्शल पतेल का जर्सी नंबर है 36 आईपिल सैलरी आरसेबी ने हर्शल पतेल को 10 करोर 75 रुपे देकर 2023 में फिर से खरीदा है। आईए अब देखते हैं कि फैमिली में कौन-कौन है। दोस्तो हर्शल पतेल अभी भी शादी शुदा नहीं है। हर्शल पतेल का गल्फेंड का नाम है देवश्री जोशी। सिस्टर नेम अर्चिता पतेल। ब्रादर नेम टपन पतेल। हर्शल पतेल का नेट वर्थ है 25 करोर रुपे। सैलरी अगर सैलरी की बात करें तो हर्शल पतेल को 3 लाख रुपे मिलता है पर T20 गेम का। कार कलेक्शन दोस्तो हर्शल पतेल की कार कलेक्शन के बारे में इतना तो हमें नहीं पता लेकिन ये अंदाज़ा लगया जाता है कि देड़ से 2 करो रुपे की लेक्जिरियस कार उनके पास है हॉबिज पतेल का हॉबिज है म्यूजिक सुनना, ट्राविलिंग करना और रग्बी खेलना फेबरेट क्रिकेटर की अगर बात करें तो हर्शल पतेल को सचिन तेंडूल कर रिकी पॉंटिंग और डेनिल स्टेन बहुत फेबरेट लगते हैं आईए अब देखते हैं कि फैन फॉलविंग कितना है ट्विटर पे हर्शल का 35,000 फॉलवर है वही इंस्टा पर करीब 5,15,000 फॉलवर उनके है अब देखते हैं कुछ अन्नोन फैक्स हर्शल पतेल के बारे में नमबर वन दोस्तो हर्शल पतेल USA की ग्रेन कार्ड होल्डर है इनकी पूरे फैमिली 2005 में USA शिफ्ट हो गई थी लेकिन हर्शल ने इंडिया में रहने का सोचा क्योंकि उनको एक इंडियन क्रिकेटर बनना था नमबर टू हर्शल पतेल सर्फ 8 साल की उमर में तारिक त्रिवेदी के गाइडेंस में अपना क्रिकेट ट्रेनिंग शुरू किया नमबर त्री सन 2009 में हर्शल पतेल विजे हजारे ट्रोफी के लिए सिलेक्ट हुए गुजरात के तरफ से और इसी से उन्होंने अपना पहला डेबु मैच खेला उनका पहला मैच था महराष्ट्र के खिलाफ नमबर फॉर दोस्तों क्या आपको पता है कि हर्शल पतेल 2010 में भारत की अंडर 19 टीम का हिस्सा थे लेकिन उनको एक भी मैच नहीं खिलाया गया नमबर फाइब हर्शल पतेल तब लाइम लाइट में आये थे जब उन्होंने एक इनिंग्स पर बेंगा लुड़ी की पांच विकट ली थी तो दोस्तों ये थे हर्शल पतेल की लाइफस्टाइल आप अगर हर्शल पतेल के फैन है तो इस वीडियो को एक लाइक करे और अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले